नमस्कार दोस्तों, All India News में आपका स्वागत है। दोस्तों, बहुत ही दुख के साथ ये खबर बताना पड़ रहा है, आज तक के वरिष्ठ एंकर रोहित सरदाना का निधन हो गया है। जी हां, खामोश हुए दंगल का चर्चित पत्रकार rohit sardana. जी हां, rohit sardana अपने तेज तर्रार पत्रकारिता के लिए जाने जाते थे। दोस्तों, वरिष्ठ पत्रकार और ऊर्जावान एंकर rohit sardana अब हमारे बीच नहीं रहे और न ही अब हम उनके आवाज को दोबारा सुन पाएंगे। आज दोपहर उनका हार्ट अटैक के चलते निधन हो गया। उनके परिवार में उनकी पत्नी और दो बेटियां हैं। rohit को कुछ दिनों पहले कोविड संक्रमण हुआ था, लेकिन वो उसके बाद भी वो लोगों के मदद के लिए सक्रिय थे। गुरुवार की रात तक वो संस्थान और अपने बाकी साथियों को हौसला बढ़ाने में लगे हुए थे, लेकिन रात में अचानक तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें नोएडा के मेट्रो अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां शुक्रवार को हार्ट अटैक से उनका निधन हो गया। हरियाणा के कुरुक्षेत्र से आने वाले rohit के नाम बेस्ट एंकर एनटी अवार्ड और ईएनबीए अवार्ड के साथ साथ हिंदी पत्रकारिता का वरिष्ठ गणेश शंकर विद्यार्थी पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। rohit sardana भारत के सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाले ऊर्जावान एंकर थे। उन्होंने डेढ़ दशक के अपने कैरियर में ऑल इंडिया रेडियो में बतौर एंकर पहले अपनी आवाज घर-घर तक पहुंचाई और उसके बाद ईटीवी, सहारा समय और जी न्यूज, फिर आज तक में अपने विशेष तेवर वाली एंकर से घर-घर में अपनी पहचान बनाई। rohit sardana बहुत ही तेज तरार पत्रकारों और खास करके देश के लिए आवाज उठाने वाले पत्रकारों में से एक थे, जिन्होंने हमेशा ज्वलंत मुद्दों पर देश के लिए आवाज उठाई और देश के लिए अपनी समर्पित पत्रकारिता को उन्होंने समर्पण किया। जी हाँ, वे हिंदी में सबसे तेज तरार एंकरों में गिने जाते थे। आज तक के प्राइम टाइम शो दंगल के एंकर के तौर पर rohit sardana टीवी एंकरिंग में वो मुकाम हासिल किया जो बहुत कम लोगों को हासिल हुआ है। इससे पहले वो जी न्यूज में एक पॉपुलर शो के एंकर भी रहे थे। जी हाँ, rohit sardana तीखे और स्पष्ट सवाल rohit sardana की एंकरिंग की खूबी थी, जिन्होंने कई बार ऐसे बड़े-बड़े नेताओं के भी उन्होंने सामने तीखे सवाल दागे जिससे लोग हक्के बक्के रह जाते थे, लेकिन वो कभी भी अपनी आवाज उठाने के लिए, कभी भी वो सच्चाई की आवाज उठाने में पीछे नहीं रहे। rohit sardana अब हमारे बीच नहीं रहे और शायद उनकी आवाज अब दोबारा सुनने को नहीं मिलेगा। जी हाँ, उनके घर और परिवार में काफी इस समय शोक की लहर है और हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि उनके परिवार वालों को हिम्मत दे और rohit sardana को ईश्वर अपने चरणों में स्थान दे। दोस्तों, ये न्यूज समाप्त करने से पहले हम यही कहेंगे कि लोग सुरक्षित रहें और भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाने से बचें। ये कोरोना किसी को नहीं छोड़ा है और इसके लिए कोई भेदभाव नहीं है, चाहे गरीब हो, अमीर हो, बड़ा हो, छोटा हो। दोस्तों, आप सावधान रहें, सुरक्षित रहें, हाथ को हमेशा धोते रहें, सैनिटाइज करें और कोशिश करें कि घर पर ज्यादा से ज्यादा रहें। अगर जरूरत पड़े तो ही बाहर निकलें। दोस्तों, देखते रहिए हमारे चैनल All India News.